तो हेलो दोस्तों, आज हम सीम के बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाएँगे। तो मैंने यहाँ सीम को निकाल लिया है। मैं छोटे छोटे पीसों में उसको अपने हाथ के सहारे से तोड़ लिया है। आप जानना चाहते हैं तो अगले वीडियो में आप कैसे निकालते हैं, कैसे तोड़ते हैं तो मैं बता दूँगी। सीम को यहाँ मैं एक पोट लहसुन लिया है और छः सात हरी मिर्च ली है। लहसुन को मैं छील लिया है। यहाँ थोड़ी सा सरसों लिया है, दो चम्मच। तो मैं इसको सारे मिला के मिक्सी में पीस लूँगी। मैंने पेस्ट को तैयार कर लिया है। यहाँ मैंने कढ़ाई को गैस पर रख दिया है। गैस को मैं ऑन कर रही हूँ। मैं इसमें तेल डाल रही हूँ। तेल को गर्म होने देंगे। तेल ज़्यादा लगता है दोस्तों सिम में। यहाँ मैं सरसों का फ़ोरन कढ़ाई में डाल रही हूँ। चटकने देंगे। तो मेरा चटक चुका। अब मैं इसमें सीम डाल देती हूँ। सीम को अच्छे से भून लेंगे। तो दोस्तों, मेरा सीम भुना चुका है। मैं इसमें एक चम्मच हल्दी डाल रही हूँ और एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। अच्छे से मिला लें। मैं अब इसमें तैयार की हुई पेस्ट को डाल देती हूँ। पेस्ट के डाल के और मैं इसको भूनूँगी थोड़ी सा। चार पाँच छः मिनट और भूनूँगी पेस्ट को डाल के मैं। दोस्तों, मेरा छः मिनट हो चुका है। दोस्तों, मेरा सीम भुना गया है तो मैं अब इसमें पानी डाल रही हूँ। पानी आप अपने अनुसार ले सकते हैं। मैं यहाँ कम पानी डालूँगी क्योंकि सूखा सब्ज़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। दस मिनट और मैं मीडियम फ्लेम पर करके पकाएँगे। दोस्तों, दस मिनट हो गया है, मेरा सब्ज़ी बनके तैयार है। मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा।